हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, आज जो इस आइडिया के बारे में बात करने वाला हूँ, अभी तक यूट्यूब में ऐसा आइडिया नहीं है। मैं वैसा ही आइडिया देता हूँ जो यूट्यूब में नहीं होता है। इस पानी को बिजनेस को लेकर के मैं आपको ये वीडियो दे रहा हूँ कि पानी का बिजनेस आपको बहुत वो लग रहा होगा कि यार ये कैसे होगा, कितना खर्च लगेगा, क्या करना होगा, कुछ नहीं। आप बिल्कुल 100, 200, 500 से स्टार्ट कर सकते हैं। वैसा मैं बिजनेस आइडिया शेयर करता हूँ और अभी मैं आपको बताने वाला हूँ किस तरीके से क्या है। ध्यान से सुनिएगा इस बात को। देखिए, काफ़ी जो है सर्च करने के बाद ये सब आइडिया मिलता है। आप लोग को लगता होगा कि यार बस यूँ जो मन में आया बक दिया, लेकिन ऐसी बात नहीं है। इसको बड़ी सर्च करने के बाद हम लाते हैं और फिर आपको पेश करते हैं आपके सामने, और आप डिसाइड करते हैं कि क्या एक मतलब है कि नहीं है। तो इसको भी आप देखिएगा, बहुत आसान काम है और इसमें कोई टेंशन नहीं है, कोई झिझक नहीं है, कोई वो नहीं है, कुछ नहीं करना है, है ना। तो सुनिए, मैं बताता हूँ क्या, जिस तरीके से बताता हूँ उसको बड़े ध्यान सुनिएगा। देखिए, जैसे ये मान लीजिए जो पानी का पाउच होता है, इस तरीके का जो पाउच होता है जिसमें ढाई सौ एम एल होता है, मतलब कि 250 ग्राम होता है, एक पाव बोलते हैं। और ये मिलता है तीन रुपये में, मार्केट में तीन रुपये में अभी मिल रहा है, आज के डेट में तीन रुपये में मिल रहा है, ठीक है। तो आपको लग रहा होगा कि फिर इसका मैं क्या करूं, मैं बता रहा हूँ, पूरी बात तो सुनिए। इसका आपको कुछ नहीं करना है, आपके मार्केट में तीन रुपये मिल रहा है ना, तो आपको क्या करना है, जैसा कि आ, जो पानी का बॉटल होता है जो इतना बड़ा होता है, जिसको 20 लीटर का होता है, जो कैन होता है 20 लीटर का, उसको आपको ख़रीदना है। एक कितने मिलता है, बीस रुपये मिलता है, कई कई जगह पे दस रुपये मिल जाता है, कहीं पंद्रह रुपये मिलता है, लेकिन ज़्यादा ज़्यादा बीस रुपये मिल जाता है। जो पानी हम पीते हैं, आ, वो फ़िल्टर वाला पानी जो हम लोग नहीं मंगाते हैं, जो गाड़ी से लोग आते हैं और ला करके देते हैं हमारे घरों पे, वो पानी की मैं बात कर रहा हूँ। तो आपको क्या करना है कि आपको बस वैसा पाँच बोतल ख़रीद लेना है। मतलब पाँच बोतल पानी अगर आप लेते हैं तो सौ रुपये मिलेगा, बीस पच्चीस सौ रुपये मिलेगा, सौ रुपये आपका पूंजी लगेगा, ठीक है। और जो ये वाला पैकेट है, ये वाला, इस पैकेट को आप ध्यान से देख लीजिए, मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। इस पैकेट को आपको ख़रीद लेना है, ये मिल जाता है जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, तो वैसा आपको पैकेट भी मिल जाएगा। और एक मशीन आता है, ठीक है, ये बिल्कुल वही सात आठ सौ रुपये में करीब में आएगा मशीन। वो मशीन जो है पंच करने वाला होता है, इस तरीके से ऐसे करके वो पंच होता है, ठीक है। और इस पर एक मैं अलग से एक वीडियो बना दूंगा किस तरीके से इसको करना होता है, लेकिन पूरी आइडिया सुन लीजिए कि आइडिया में क्या बता रहा हूँ। तो इसको पंच करके अगर ये ढाई सौ एम एल का है तो एक लीटर में चार पैकेट ऐसे तैयार होंगे, समझ रहे हैं बात को। तो अगर उसमें बीस लीटर आता है तो अस्सी पैकेट आपका ये तैयार होगा। और जो ये मार्केट में तीन रुपये में बिकता है, लेकिन आप यदि इसका आधा पैसे में बेच रहे हैं, डेढ़ रुपये में बेच रहे हैं, ठीक है, या फिर एक ही रुपये में बेच रहे हैं, तो अस्सी रुपये का मतलब बिकेगा एक बोतल से। एक बोतल बीस लीटर का, अस्सी पैकेट अस्सी रुपये मिलेगा आपको। अगर एक रुपये बेचते हैं तो, अगर डेढ़ रुपये बेचते हैं तो और भी ज़्यादा मिलेगा, एक सौ बीस रुपये मिलेंगे आपको, ठीक है। तो अगर इस तरीके से अगर आप पाँच अगर बोतल पकड़ लेते हैं, मतलब पाँच बोतल आप बना देते हैं, इसे हज़ार पीस तैयार कर देते हैं, तो एक हज़ार रुपये तो आप आराम से इसको हज़ार रुपये तो हज़ार पैकेट बनाने में कितना टाइम लगेगा? बस एक घंटा से कम ही लगेगा। बस तैयार करना क्या है, कुछ डालना डुलना कुछ नहीं है, सिर्फ पानी रहता है, इसमें ला करके इसमें भर दीजिए। और उसको बेचना कैसे है, मेन इंपॉर्टेंट बात, उसको बेचना कैसे है, ये तरीका आपको जाना ज़रूरी है, क्योंकि ये वीडियो देखने का कोई फ़ायदा नहीं है जब तक आप इसको नहीं जाने कि बेचना कैसे है। देखिए, आप जानते होंगे जहाँ पे ये मिलता है, आपके नज़दीकी में ऐसे जो है पैकेट आपको मिलता होगा, आपको पता होगा। तो आप जाइए वहाँ पे और वहाँ पे जा कर के उनसे बात कीजिए और वैसे वैसे बीस दुकान पकड़ लीजिए। क्या बीस दुकान आपके एरिया में नहीं है? ज़्यादा ही होगा यार। तो बीस दुकान आप पकड़ लेंगे। अगर वहाँ पे सौ सौ भी लोग ले लेते हैं, नहीं आपको फ्रिज रखना है ना, फ्रिज व्रिज सारा कुछ रखना है उनको जो दुकानदार हैं, आपको तो कोई टेंशन, आपको ला करके वहाँ देना है, ठीक है। एक रुपये में देते हैं तो डेढ़ रुपये में देते हैं, जितना देंगे उतना आपका फ़ायदा है। तो बीस दुकान पकड़ लेंगे तो दो हज़ार माल आपका सप्लाई हो जाएगा। अगर पचास पचास लेंगे तो हज़ार हो जाएगा। हज़ार अगर होता है तो इसमें भर्ती आपका सौ रुपये लगता है, चलो डेढ़ सौ लगता है, डेढ़ सौ लगता है, फिर भी बाकी आपका हज़ार में डेढ़ सौ आप निकाल दो, उतना प्रॉफिट ही प्रॉफिट है। है कि नहीं आइडिया? अगर धमाकेदार आइडिया लगी तो एक लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल पे नया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा, क्योंकि मैं अलग अलग टॉपिक पे नई नई आइडियाज़ आपको देता रहता हूँ। चलिए दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।